तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में, आज का ये जो वीडियो है ना, ये हिंदी व्याकरण यानी कि hindi grammar का सेकंड वीडियो है। आप यूँ कह सकते हैं कि पार्ट टू है। इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण, व्याकरण किसे कहते हैं, व्याकरण को कितने भागों में बांटा गया है, स्वर व्यंजन, ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो आज का ये है, जिसमें हम लोग स्वर वर्ण के बारे में एकदम डीपली समझने वाले हैं। स्वर वर्ण के कितने टाइप हैं और हर एक टाइप से किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये हर एक चीज़ एकदम विस्तार से समझेंगे। इसीलिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा ताकि आप लोग के एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और वीडियो को स्टार्टिंग में ही आप लोग लाइक शेयर करके मोटिवेशन बढ़ा दीजिए और आप लोग कितना एक्साइटेड है ये भी दिखा दीजिए वीडियो को शेयर करके, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कर दे और स्टेटस वगैरह लगा दे हो सके तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। हिंदी व्याकरण के अंतर्गत स्वर वर्ण के प्रकार को हम लोग पढ़ने वाले हैं। स्वर वर्ण किसे कहते हैं, व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं, ये तो आप लोग जानते हैं, मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। स्वर वर्ण वो होते हैं जो स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, अ आ ई ई उ उ ए ए, ये हर एक चीज़ बताई हूँ। व्यंजन वर्ण जो स्वर वर्ण की सहायता से बोले जाता है, जैसे कि क ख ग, क में अ आ रहा है, ख में अ आ रहा है, यानी कि व्यंजन वर्ण को स्वर वर्ण की सहायता से बोले बोला जाता है, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ स्वर वर्ण के, आज के इस वीडियो में जो भी डिस्कस होगा सिर्फ और सिर्फ स्वर वर्ण के ऊपर होगा, ठीक है। तो स्वर वर्ण की संख्या कितनी है ये याद रखिएगा, मैं ये भी आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। स्वर वर्ण कितने होते हैं, तो टोटल तेरह होते हैं। कितने होते हैं? तेरह। स्वर वर्ण की संख्या कितनी है? तेरह। और तेरह का तेरह स्वर वर्ण मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, अ आ ई ई उ ऊ री ए ऐ ओ औ अंग अ, ठीक है। तो ये टोटल तेरह स्वर वर्ण है, ठीक है। अब इसमें से ध्यान रखिएगा, ये जो लास्ट वाला दो है ना, अंग और अह, ये जो है अंग, इसको कहते हैं अनुस्वार स्वर, अनुस्वार स्वर, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है। और इसको कहते हैं विसर्ग स्वर, ठीक है, विसर्ग स्वर, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। यानी कि तेरह ना लिखकर हम लोग अगर ये लिखें ग्यारह प्लस दो, ठीक है, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ये ग्यारह का एक अलग ग्रुप बना दीजिए और ये दो को अलग, मतलब इन दोनों का अलग नाम दे दिया गया है। अंग को अनुस्वार स्वर कहा गया है और अह को विसर्ग स्वर कहा गया है, तो इन दोनों को अलग कर दिया गया है। तो समझिए कि ग्यारह प्लस दो मिलकर तेरह बना दीजिए, यानी क्योंकि दो को अलग नाम दे दिया गया है। अब आज के इस वीडियो में हम लोग जो भी पढ़ेंगे ना, ये जो ग्यारह है स्वर, इनके टाइप को पढ़ने वाला है, यानी कि इनको, इन ग्यारह के ग्यारह को किस तरह, किस आधार पर कितने भागों में बांटा गया है, ये हर एक चीज़ पढ़ना है।
इन ग्यारह को ही क्यों पढ़ना है आप लोगों को, क्यों ये ग्यारह ही वर्ण के प्रकार को पढ़ना है? क्योंकि इन दोनों का तो अलग नाम दे दिया गया ना, तेरह में से दो का तो अलग नाम दे ही दिया गया है। अंग को अनुस्वार स्वर कहते हैं और अह को विसर्ग स्वर कहते हैं, तो इन दोनों का अलग नाम हो गया है। अब ये जो ग्यारह बचे हुए, इनको किस आधार पर कितने प्रकार में बांटा गया है ये समझना है हम लोगों को, और यहीं से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं मैं आप लोगों को बता भी देती हूँ। क्वेश्चन पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन लघु स्वर है, निम्नलिखित में से कौन ह्रस्व स्वर है, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त स्वर है, कौन विजातीय स्वर है, कौन सजातीय स्वर है। इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सर हर एक चीज़ आप लोगों को पता रहेगा तभी तो आप लोग बता पाएंगे ना। तो चलिए एक एक कर के समझते हैं। ये जो ग्यारह स्वर वर्ण है, टोटल का टोटल तेरह स्वर वर्ण स्वर वर्ण होता है, लेकिन तेरह में से जो ये दो स्वर वर्ण है इसका एक अलग नाम दे दिया गया है, अंग को अनुस्वार स्वर और अ को विसर्ग स्वर। बचा ग्यारह, तो इसको ना अलग अलग आधार पर बांटा गया है। जैसे कि अलग अलग आधार का मतलब क्या, जैसे कि ये जो ग्यारह वर्ण है इसको सबसे पहले बांटा गया उच्चारण काल के आधार पर। देखिए, अगर हमारे सामने हमारे सामने बीस बच्चे आ जाते हैं और उनको हमें ग्रुप में बांटना है, तो हम कोई ना कोई एक आधार पर बांटेंगे ना, उनकी क्वालिफिकेशन पर बांट सकते हैं कि जो बच्चे टेंथ क्लास में हैं वो एक ग्रुप में आ जाए, जो बच्चे ट्वेल्थ क्लास में हैं वो एक ग्रुप में आ जाए, जो बच्चे एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं वो अलग ग्रुप में आ जाए, ठीक है। या फिर हम उनकी आ, उम्र के हिसाब से बांट सकते हैं कि जो बच्चे पाँच साल के हैं वो अलग ग्रुप में आ जाए और जो बच्चे दस साल के हैं वो अलग ग्रुप में आ जाए, जो बच्चे बीस साल के हैं वो अलग ग्रुप में आ जाए। यानी कि कोई ना कोई एक आधार होना चाहिए बांटने के लिए। बिल्कुल उसी तरह ये जो ग्यारह के ग्यारह स्वर वर्ण है ना, इनको भी अलग अलग आधार पर बांटा गया है। तो जो सबसे पहला आधार है वो है उच्चारण काल के आधार पर। उच्चारण काल यानी कि उच्चारण का मतलब क्या, प्रोनाउंसिएशन, यानी कि जब हम इन स्वर वर्ण को बोलते हैं अ आ इ ई उ ऊ, तो बोलने के समय के आधार पर, काल का मतलब क्या होता है, समय, उच्चारण काल यानी कि बोलने, जब हम बोलते हैं इन तरह इस तरह के स्वर को, तो स्वर को जब हम बोलते हैं तो बोलने के समय के आधार पर, यानी कि कौन सा स्वर कितने समय में बोला जा रहा है, कौन जल्दी बोल दिया जा रहा है, मतलब किसको कम समय में बोला जा रहा है और किसको बोलने में ज़्यादा समय लग रहा है, यानी कि बोलने के समय के आधार पर ग्यारह के ग्यारह स्वर को दो भागों में बांटा गया है। पहला है ह्रस्व स्वर और दूसरा है दीर्घ स्वर। पहला है ह्रस्व स्वर या फिर इसको लघु स्वर भी कहते हैं और दूसरा है दीर्घ स्वर, ठीक है। अब समझते हैं कि ह्रस्व स्वर यानी कि लघु स्वर किसे कहते हैं। लघु मतलब आप समझते हैं शॉर्ट, मतलब कि जो स्वर जो स्वर वर्ण शॉर्ट टाइम में बोल दिया जाए, यानी कि बहुत ही कम समय में बोल दिया जाए, कम समय में बोलने, बहुत ही कम समय, जिस स्वर वर्ण को बोलने में बहुत कम समय लगे उसको कहते हैं क्या, लघु स्वर या फिर ह्रस्व स्वर। जैसे कि अ जल्दी ही बोल देते हैं हम लोग, ई जल्दी ही बोल देते हैं, छोटी वाली ई है, उ री, तो अ ई उ री, इसको बोलने में बहुत ही कम समय लग रहा है, बहुत ही कम। तो इसीलिए इस तरह के स्वर वर्ण को क्या कहते हैं, इस तरह के स्वर वर्ण को कहते हैं ह्रस्व स्वर या फिर लघु स्वर। तो ह्रस्व या फिर लघु स्वर की संख्या कितनी है, तो देखिए एक दो तीन चार, इसकी संख्या चार है, ठीक है। उसके बाद से दीर्घ स्वर किसे कहते हैं, दीर्घ से पता ही चल रहा है, यानी कि बहुत ही लंबा, यानी कि दीर्घ का मतलब क्या, लॉन्ग, यानी कि जिस जिस स्वर वर्ण को बोलने में थोड़ा ज़्यादा समय लगे उसको कहते हैं हम लोग दीर्घ स्वर। जैसे कि आ बोल रहे थे तो इसमें कम समय लग रहा था, लेकिन वहीं पर अगर आ बोला जाए, आ, तो आ बोल रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा समय लग रहा है, लघु लघु नहीं बल्कि दीर्घ समय, यानी कि थोड़ा लंबा समय लग रहा है, आ ज़्यादा समय लग रहा है ना, आ जल्दी बोल दे रहे हैं हम लोग, लेकिन वहीं पर आ, तो आ जो है ना इसको थोड़ा देर तक हम लोग बोल रहे हैं, आ, आम, आम बोलते हैं ना, आम, तो आम मतलब थोड़ा लंबा खींच कर हम लोग बोलते हैं। तो इस इस तरह के स्वर वर्ण को बोलने में थोड़ा ज़्यादा समय लग रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, दीर्घ स्वर कहेंगे। उसी तरह है ई, छोटी वाली ई नहीं, ये है छोटी ई और ये है बड़ी ई, इसको पढ़ेंगे ई और इसको पढ़ेंगे ई, इसको पढ़ेंगे ई और इसको पढ़ेंगे ई। तो देखिए इसको जल्दी हम लोग पढ़ ले रहे हैं और इसको थोड़ा लंबा खींच कर पढ़ रहे हैं, यानी कि इसको इस इस स्वर वर्ण को बोलने में थोड़ा ज़्यादा समय लग रहा है, तो इस बड़ी वाली ई को क्या कहेंगे, दीर्घ स्वर कहेंगे। उसी तरह है ये छोटा वाला उ और ये है उ, ये उ और ये उ, तो इसको थोड़ा लंबे समय तक हम लोग पढ़ रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, दीर्घ स्वर। उसी तरह ए, ऐ, ओ, औ, तो ये टोटल क्या कहलाएंगे, ये टोटल के टोटल कहलाएंगे दीर्घ स्वर। एक दो तीन चार पाँच छः सात, दीर्घ स्वर की संख्या कितनी है, तो टोटल सात, सात प्लस चार ग्यारह हो गया ना। तो उच्चारण काल के आधार पर हम लोग ग्यारह जो स्वर है इनके दो प्रकार देख लिए, पहला है लघु स्वर और दूसरा है लघु स्वर या फिर ह्रस्व स्वर बोलिए, बातें की। और ज़्यादातर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन ह्रस्व स्वर ही पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में से कौन ह्रस्व स्वर है, तो ह्रस्व स्वर ही याद रखिएगा। और दूसरा क्या है, दीर्घ स्वर। I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आ गया होगा, समझ में आया है तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं कि हाँ यहाँ तक क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग समझते हैं उत्पत्ति के आधार पर ये जो ग्यारह स्वर वर्ण हैं इनको कितने भागों में बांटा गया है। तो उत्पत्ति का मतलब क्या, इनका किस तरह निर्माण हुआ, ये किस तरह बने, ठीक है। तो उसके आधार पर ग्यारह का ग्यारह जो स्वर है वर्ण, स्वर वर्ण, उनको दो भागों में बांटा गया है। पहला है लघु स्वर और दूसरा है दीर्घ स्वर। लघु स्वर उसे कहते हैं जो किसी दूसरे स्वर वर्ण से मिलकर ना बना हो, मतलब ये अपने आप में एक वर्ण हो, जैसे कि अ, ई, उ, री, ये चार के चार वर्ण क्या कहलाते हैं, लघु स्वर कहलाते हैं। ये चार लघु स्वर की संख्या चार। और दीर्घ स्वर वर्ण उसे कहते हैं जो दूसरे स्वर वर्ण से मिलकर बने हो, ठीक है, उसे कहते हैं दीर्घ स्वर। अच्छा, लघु स्वर को ना मूल स्वर भी कहते हैं, ये याद रखिएगा। लघु स्वर चार है, अ, इ, उ, री, ठीक है। और दीर्घ स्वर आ, बड़ी ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, एक दो तीन चार पाँच छः सात। दीर्घ स्वर की संख्या कितनी है? टोटल सात, ठीक है। अब ये जो दीर्घ स्वर है ना, इसको भी दो भागों में बांटा गया है। ये आ है, ई है, उ। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, दीर्घ स्वर दूसरे स्वर से मिलकर बने होते हैं, उसी को क्या, क्या कहते हैं? दीर्घ स्वर कहते हैं। जैसे कि देखिए आ, ई, उ, ये जो बने हैं ना, आ जो बना है ये अ प्लस अ से मिलकर बना है। आ किस तरह बना है? अ प्लस अ, यानी कि ये जो अ है ना, दो बार अ मिला है तब आ बना है। अ प्लस अ से मिलकर क्या बना है? आ। ये जो बड़ी वाली ई है ना, ये छोटी वाली ई प्लस छोटी वाली ई, यानी कि ई प्लस ई से मिलकर बनी है बड़ी वाली ई। उसी तरह ये जो बड़ा वाला ऊ है ना, ये छोटा ऊ प्लस छोटा ऊ, दो ठो छोटा ऊ से मिलकर बना है बड़ा वाला ऊ। तो देख सकते हैं कि ये जो दीर्घ स्वर है ये दूसरे स्वर वर्ण से मिलकर बने हुए हैं। और दूसरे स्वर वर्ण क्या मतलब एक ही जात के, अ प्लस अ, ये दोनों एक ही जात के हैं ना, मतलब एक ही है, अ प्लस अ, दोनों अ प्लस अ दोनों क्या है, एक ही जैसे हैं, ये भी अ ये भी अ, उससे मिलकर क्या बना है आ, यानी कि आ जो बना है ये एक ही जात के स्वर वर्ण से मिलकर बना है। ई जो बना है, बड़ी वाली ई जो बनी है, ये एक ही जात के स्वर वर्ण से मिलकर बनी है, ई और ई। और ये जो बड़ा वाला ऊ बना है ये भी एक ही जात के स्वर वर्ण से मिलकर बना है, यानी कि ऊ और ऊ, यानी कि ये जितने भी हैं आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, ये तीनों स्वर वर्ण क्या है, एक ही जात के स्वर वर्ण से मिलकर बने हुए हैं, इसीलिए इन तीनों को क्या कहते हैं, सजातीय या फिर मूल दीर्घ स्वर। याद रखिएगा, सजातीय स्वर वर्ण क्यों कहते हैं, क्योंकि ये स्वर वर्ण एक ही जैसे जात के स्वर वर्ण से मिलकर बने होते हैं, इसी वजह से इन तीनों को क्या कहते हैं, सजातीय स्वर वर्ण या फिर मूल दीर्घ स्वर वर्ण, याद रखिएगा। और वहीं पर बात करें तो देखिए ये आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ, ये तीनों जो है ये क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे सजातीय स्वर वर्ण या फिर मूल दीर्घ स्वर वर्ण, क्योंकि ये तीनों जो है ना एक ही जात के स्वर वर्ण से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। तो ये एक समझ में आ गया। और उसी तरह दीर्घ स्वर में ये जो ए, ऐ, ओ, औ है ना, ये इन पर ज़रा आप लोग गौर करें और देखें, ए जो है ना, ए ये अ प्लस ई से मिलकर बना होता है, ठीक है। उसी तरह ए जो है ये अ प्लस ए से मिलकर बना होता है। उसी तरह अ जो है ये अ प्लस उ से मिलकर बना होता है और अ जो है ये अ प्लस ओ से मिलकर बना होता है। तो ये अलग अलग जात के, देखिए ए जो है ना अ प्लस ई, ये अलग जात, इसका अलग जात है, मतलब ये अलग अ है और ये ई अलग है, यानी कि ए, ऐ, ओ, औ ये अलग अलग जात के स्वर्ण वर्ण से मिलकर बने हुए हैं। एक ही जैसे जात से बने हैं, एक ही जैसे जात के स्वर्ण वर्ण से मिलकर बने हैं, नहीं। अ, ई, से मिलकर बना है ए, अ प्लस ए से मिलकर बना है ए, अ प्लस उ से मिलकर बना है ओ, अ प्लस अ से मिलकर बना है औ। यानी कि जो ये ए ए ओ औ है ये अलग अलग जात के स्वर वर्ण से मिलकर बने हुए हैं। इसी वजह से इन चारों को क्या कहा जाता है, विजातीय स्वर वर्ण या फिर संयुक्त स्वर वर्ण। अलग अलग जात के स्वर वर्ण के संयुक्त होने की वजह से ये स्वर वर्ण बने हैं। इसी वजह से इस तरह के स्वर वर्ण को क्या कहते हैं, विजातीय स्वर वर्ण या फिर संयुक्त स्वर वर्ण। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर यहाँ तक समझ में आया है तो बताएं कमेंट में लिखकर कि हाँ हमें समझ में आ गया है, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसी बात पर आप लोग शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके, दबा कर शेयर कर दें फटाफट। फिर मैं आप लोगों को आगे समझाती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए आगे समझ लेते हैं। जीभ के प्रयोग के आधार पर स्वर वर्ण यानी कि ये जो ग्यारह मैं तो मिटा दी हूँ, मतलब ग्यारह जो स्वर वर्ण है उनको कितने भागों में बांटा गया है। तो जीभ के प्रयोग के आधार पर यानी कि जब हम उन ग्यारह स्वर वर्ण को अपने जीभ से बोलते हैं तो कहाँ कहाँ से बोलते हैं, यानी कि जीभ के प्रयोग के आधार पर जो है ना ग्यारह के ग्यारह स्वर वर्ण को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है अग्रस्वर, दूसरा है मध्य स्वर और तीसरा है पश्च स्वर। पश्च स्वर। तो ये तीन भागों में बांटा गया है। और अग्र मतलब आप लोग जानते हैं आगे, यानी कि जो स्वर वर्ण जीभ के आगे से बोला जाए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं जीभ बना देती हूँ, वैसे समझिए ये हो गया जीभ, ठीक है। जो जीभ के आगे से बोला जाए उसको कहते हैं हम लोग अग्रस्वर। और मध्य मतलब आप लोग जानते हैं बीच, यानी कि ये हो गया जीभ के पिछला भाग और ये होगा अगला भाग, यानी कि जो स्वर वर्ण बीच जीभ के बीच वाले भाग यानी कि मध्य भाग से बोले जाए उसको कहते हैं हम लोग मध्य स्वर। और पश्च स्वर जो स्वर वर्ण जीभ के पिछले वाले भाग से बोले जाते हैं उसको कहते हैं हम लोग पश्च स्वर। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन है ये। अग्र स्वर में आ जाता है ई, मतलब छोटी वाली ई और ई, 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 री, ए, ए। आप लोग खुद बोल कर देखिए, ये जितने भी है ना, ये जितने भी स्वर वर्ण हैं ये जीभ के अग्रभाग यानी कि आगे वाले ये वाले भाग से बोले जाते हैं। ई, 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 री, ए, ए, ये जितने भी हैं जीभ के आगे भाग से बोले जाते हैं। इसी वजह से इन सभी को क्या कहेंगे, अग्र स्वर कहेंगे। और अग्र स्वर की संख्या कितनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कि इसकी संख्या पाँच है, ठीक है। उस तरह देखिए मध्य स्वर, मध्य स्वर जो जीभ के मध्य यानी कि बीच वाले भाग से बोले जाए, इसमें सिर्फ एक ही आ जाता है अ, अ, अ। जब आप लोग बोलेंगे ना तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा, लेकिन हाँ बीच वाले भाग से बोला जाता है। जीभ का जो बीच वाला भाग है वो हल्का सा फैल जाता है, तो अ जो है बीच वाले भाग से बोला जाता है, जीभ के बीच वाले भाग से बोला जाता है, इस वजह से इसको क्या कहेंगे, मध्य स्वर कहेंगे। और लास्ट में है पश्च स्वर, तो आप लोग जानते हैं जीभ के पिछले वाले भाग से बोला जाएगा पश्च स्वर को, तो इसमें आ जाएगा आ, उ, आ, उ उ, ओ, औ, एक दो तीन चार पाँच, ये हो जाएगा इसकी संख्या। ये टोटल क्या कहलाएगा? पश्च स्वर, और इसकी संख्या कितनी है? दो दो चार एक पाँच, टोटल पाँच है। तो देखिए पाँच पाँच दस और एक ग्यारह, ग्यारह स्वर हो जा रहा है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये तीनों समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। होठों की स्थिति के आधार पर जो ग्यारह स्वर वर्ण है उनको दो भागों में बांटा गया है। पहला है आवृतमुखी स्वर और दूसरा है वृत्तमुखी स्वर। होठों की स्थिति के आधार पर मतलब होठ गोल हो जाता है या फिर गोल नहीं होता, इस हिसाब से। जैसे कि देखिए आवृतमुखी स्वर उसको कहते हैं जिस स्वर वर्ण को बोलते समय होठ जो है ना गोलाकार स्थिति में ना हो, ठीक है, तो उसको कहते हैं आवृतमुखी स्वर। जैसे कि अ, आ, ई, ई, जितने भी ये स्वर वर्ण है, जब आप लोग इसको बोलेंगे अ, तो अ बोल रहे हैं तो मेरा जो होंठ है वो गोल नहीं ना हो रहा है। आप लोग खुद बोल कर देखिए, आप लोगों का होंठ गोल गोलाकार स्थिति में नहीं होगा। अ, आ, ई, ई, री, ए, ऐ, ये जितने भी स्वर वर्ण बोले जा रहे हैं ये सभी स्वर वर्ण को बोलने पर हमारा जो होंठ है वो वृत्तमुखी यानी कि गोलाकार स्थिति में नहीं हो पा रहा है। इसी वजह से इस तरह के स्वर वर्ण को क्या कहते हैं? आवृतमुखी स्वर वर्ण। और वृत्तमुखी स्वर वर्ण कहते हैं उस तरह के स्वर वर्ण को जिसको बोलने पर हमारा जो होंठ की स्थिति है वो गोलाकार हो जाए। जैसे कि उ, उ, तो होंठ जो है ना गोल हो जा रहा है, आप लोग खुद बोल कर देखिए उ, और ये वाला बड़ा वाला उ बोलिए उ, ओ, औ, तो होंठ जो है वो गोल गोलाकार स्थिति में आ जा रहा है। तो इसी वजह से इस तरह के स्वर वर्ण को क्या कहते हैं? वृत्तमुखी स्वर वर्ण। I hope आप लोगों को समझ में आया गया होगा। आवृतमुखी स्वर वर्ण की संख्या कितनी है? तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल इसकी संख्या सात, और एक दो तीन चार इसकी संख्या सात, वृत्तमुखी स्वर वर्ण की संख्या चार। तो यहीं पर हो जाता है स्वर वर्ण का दी एंड, स्वर वर्ण कंप्लीट, खत्म। जितना भी था स्वर वर्ण का टाइप जिस भी आधार पर वो हर एक चीज़ में आप लोग को हर एक टाइप को बता दी। तो I hope आप लोग को समझ में भी आ गया होगा। अब कहीं से भी क्वेश्चन पूछे स्वर वर्ण से रिलेटेड, आप लोगों को एक भी क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आना है, क्योंकि टोटल का टोटल मैं आप लोगों को स्वर वर्ण पढ़ा चुकी हूँ। अब कहीं से भी क्वेश्चन पूछेगा, मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया निम्नलिखित में से कौन दीर्घ स्वर है, ऑप्शन में दे देगा, जो भी आप लोग को दीर्घ स्वर दिखाई दे उसको टिक कर देना है। निम्नलिखित में से कौन संयुक्त स्वर है, संयुक्त स्वर किसे कहते हैं, अभी बोर्ड मिटाने से पहले ही मैं आप लोगों को बताई थी। निम्नलिखित में से कौन सजातीय स्वर है, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन मध्य स्वर है, पश्च स्वर है, आवृतमुखी स्वर है। कहीं से भी क्वेश्चन पूछे आप लोग को धड़ाधड़ एकदम सही आंसर टिक करके आना है, ठीक है। तो चलिए, जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अब हम लोग अगले वीडियो में व्यंजन वर्ण को समझने वाले हैं, व्यंजन वर्ण के कितने टाइप है, हर एक एक टाइप को और किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूंगी। टेंशन फ्री रहिए, हिंदी व्याकरण के हर एक एक टॉपिक को कवर करा दूंगी। बस आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करते रहिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और बेहतर से बेहतर कंटेंट अपलोड करने की। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, स्टेटस वगैरह लगा दे, हो सके तो, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। प्लस जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं कि हाँ हमें समझ में आया है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।